सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, मैं Abhinay Gupta आप सभी का एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट लर्निंग वीडियो में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप लोग ग्रो अकाउंट में अपना पहला शेयर बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि आप लोग लिमिट लगाकर कैसे शेयर को बाय कर सकते हैं एंड मार्केट प्राइस पर भी शेयर को कैसे बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी भाइयों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको शेयर बाय एंड सेल करने का जो पूरा Complete Process होता है आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। एंड दोस्तों आज की ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल एंड इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। तो दोस्तों ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करने से पहले आप खुद की रिसर्च जरूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना ग्रो अकाउंट ओपन कर लिया है। ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होने लगेगा। आप दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर की साइड में अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर आपको Nifty fifty, bank Nifty, Sensex, Fin Nifty, mid cap Nifty, ये सारे इंडेक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों इन इंडेक्स में हम लोग क्या करते हैं, इन इंडेक्स में हम लोग ट्रेडिंग करते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग। तो दोस्तों ट्रेडिंग के बारे में हम लोग फिर कभी बात करेंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि हम लोग शेयर को कैसे बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मोस्ट what on grow. तो दोस्तों ये ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दिखाया जाता है कि जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर बाय एंड सेल किए जा रहे हैं वो कौन-कौन से यहाँ पर स्टॉक देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार Tata telecom, M T N L, G T L infrastructure, Tata steel. इस प्रकार दोस्तों अगर आप लोग थोड़ा सा नीचे और आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑल स्टॉक का। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, मिल रहा होगा ऑल स्टॉक का। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो जितने भी यहाँ पर स्टॉक आपको देखने को मिल रहे हैं, आप इनमें से किसी भी स्टॉक को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग वापस से चलते हैं और बिल्कुल आसान तरीके से सीखते हैं कि हमें किस प्रकार स्टॉक को बाय एंड सेल करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा नीचे और आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गेनर्स एंड दोस्तों लूजर्स। मतलब कि यहाँ पर आज के दिन कौन-कौन से ऐसे स्टॉक हैं जो आज गेन हुए हैं और कौन-कौन से ऐसे स्टॉक हैं जो आज लूज हुए हैं। तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ कि अभी हमारा क्या है, गेनर्स सेलेक्ट है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, लार्ज पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो लार्ज कैप कंपनी है वो यहाँ पर शो होने लगेंगी। मतलब कि आज ये, ये कंपनी क्या कर रही है, गेन कर रही हैं। अगर आपको मिड कैप कंपनी में देखना है तो आप लोग मिड पर, अ, मिड पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मिड कैप कंपनी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। एंड दोस्तों अगर आपको स्मॉल कैप कंपनी देखनी, देखनी है कि कौन-कौन सी स्मॉल कैप कंपनी आज बढ़ रही है तो आप लोग जैसे ही स्मॉल पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको स्मॉल कैप कंपनी देखने को मिल जाएंगी। अब दोस्तों इसी प्रकार अगर आपको टॉप लूजर्स मतलब कि कौन कौन सी कंपनी आज गिर रही है वो देखनी है, तो आप लोग इस लूजर्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर भी आप लोग large cap, mid cap and small cap तीनों का देख सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये वाला फीचर आसानी से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टॉप इंट्राडे। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। बट दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, हम लोग आज शेयर को बाय करने वाले हैं, तो हमें क्या करना है, शेयर को सबसे पहले बाय करना है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, शेयर को बाय करने के लिए अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर शेयर को बाय करना है तो आप लोग सबसे पहले इस वाले ऑप्शन पर जाएंगे, मतलब कि ये जो आपके सामने सर्च का ऑप्शन दिख रहा है इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहाँ से आप जिस भी शेयर को बाय करना चाहते हैं उसे यहाँ से क्या कर लेंगे, सर्च कर लेंगे। तो दोस्तों एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपको रिलायंस बाय करना है या विप्रो बाय करना है या आईटीसी बाय करना है, कोई भी स्टॉक बाय करना है उसे आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, आईटीसी को देखने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, आईटीसी। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि हमारे सामने एक स्टॉक आया है आईटीसी लिमिटेड। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसे ओपन करूँगा। तो दोस्तों जैसे ही मैं इसे ओपन करूंगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आईटीसी का जो चार्ट है वो किस प्रकार चल रहा है। मतलब कि आईटीसी जो है वो आज के दिन लगभग 1.25% क्या है गिरावट में देखने को मिल रही है। और अगर इसके रुपए में बात करें तो लगभग यहाँ पर छः रुपये के आसपास आईटीसी का जो शेयर है वो आज नीचे चल रहा है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, हमें बाय करना है। और बाय हम लोग क्यों करते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगना चाहिए कि शेयर बढ़ने वाला है, तब हम लोग उस शेयर को क्या करते हैं, बाय करते हैं। तो दोस्तों मैं इसे क्या करने वाला हूँ, बाय नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि ये तो ये तो स्टॉक जो है वो पहले से ही नीचे की ओर जा रहा है। अब हम लोग यहाँ पर कौन सा सर्च करेंगे, यहाँ पर हम लोग सर्च करते हैं विप्रो। तो दोस्तों मैंने जैसे ही विप्रो सर्च किया, आपके सामने विप्रो ओपन होकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर भी अगर आप लोग देखें तो विप्रो का जो शेयर है वो आज के दिन लगभग साढ़े नौ परसेंट टूट चुका है। मतलब कि विप्रो के शेयर में भी यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिल रही है। तो दोस्तों हम लोग वापस से पीछे चलते हैं और यहाँ पर कोई भी एक ऐसा स्टॉक बाय करते हैं जो कि प्लस में चल रहा हो। तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, ये जो आपके सामने ऑप्शन था मोस्ट what on grow, तो इसमें से हम किसी भी एक स्टॉक को बाय करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ये सबसे पहला जो स्टॉक है टाटा टेलीकॉम, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होने लगेगा। तो दोस्तों ये शेयर मैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बाय करने वाला हूं, आप लोगों के लिए कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। आप लोग क्या करेंगे, आप लोग बाय करने से पहले अपनी खुद की एनालिसिस जरूर करें, ठीक है। तो मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल एंड इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए बना रहा हूँ। तो दोस्तों मेरे देख, देखते हुए कोई भी शेयर आप लोग बाय ना करें, आप लोग खुद की रिसर्च के रिसर्च करने के बाद क्या करें, शेयर को Buy And Sell करें। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो शेयर है वो लगभग सवा तीन परसेंट यहाँ पर प्लस में चल रहा है। और अगर यहाँ पर हम लोग पैसों की बात करें तो यहाँ पर लगभग तीन रुपये पच्चीस पैसे यहाँ पर बढ़त देखने को मिल रही है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से आप लोग और क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप लोग और ये कर सकते हैं कि जैसे आपको क्या करना है, इसका चार्ट एनालिसिस करना है तो आप लोग क्या करेंगे, इस वाले आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का चार्ट ओपन होकर आ जाएगा। अब दोस्तों शेयर को बाय एंड सेल करने से पहले आप जो मतलब क्या करते हैं, किसी भी शेयर की एनालिसिस करते हैं, उसके फंडामेंटल देखते हैं, उसके टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं, तभी तो दोस्तों आप लोग उसे बाय करेंगे, क्योंकि आपका जो भी पैसा है बहुत ही मेहनत का है, बिना एनालिसिस करे कोई भी काम नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से जो भी शेयर आपको बाय करना है वो उस शेयर को यहाँ पर आप अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग वापस से चलते हैं। अब यहाँ पर आप लोग थोड़ा से नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि आज के दिन ये शेयर, इस शेयर ने कितना लो लगाया है और आज के दिन इस शेयर ने कितना हाई लगाया है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आज के दिन इस शेयर ने सत्तानवे रुपये पचासी पैसे का लो लगाया है और हाई इसने एक सौ दस रुपये का लगाया है। और अगर इसके हम लोग बावन वीक की बावन वीक की बात करें तो बावन वीक में इसने पैंसठ रुपये पाँच पैसे का लो लगाया है। और अगर इसके बावन वीक हाई की बात करें तो यहाँ पर इसने एक सौ ग्यारह रुपये चालीस पैसे का हाई लगाया है। अब दोस्तों यहाँ से आप लोग थोड़ा सा और देख सकते हैं, मार्केट डेप्थ देख, देख सकते हैं यहाँ पर कि बाई ऑर्डर्स कितने चल रहे हैं एंड सेल ऑर्डर्स यहाँ पर कितने चल रहे हैं। इस साइड में आपको बाई ऑर्डर्स देखने को मिल जाएंगे एंड दोस्तों इस साइड में आपको सेल ऑर्डर देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ से आप लोग क्या कर सकते हैं, इसकी फंडामेंटल एनालिसिस भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सब करने के बाद अब नंबर आता है कि हमें शेयर को बाय कैसे करना है। तो दोस्तों हमें शेयर को बाय करने के लिए सबसे पहले ये जो आपको नीचे की साइड में दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक सेल का एंड दोस्तों जो दूसरा ऑप्शन है वो है बाय का। तो आप लोग क्या करेंगे, जैसे ही बाय बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होने लगेगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर की साइड में अगर आप लोग देखें तो आपका जो शेयर है वो टाटा टेलीकॉम है, ठीक है। इसके जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा डिलीवरी का। तो दोस्तों डिलीवरी का मतलब क्या होता है, यहीं से आपका जी, आपकी जो मेन प्रोसेस है यहीं से स्टार्ट हो, होती है। तो दोस्तों डिलीवरी का मतलब ये होता है कि जैसे आपने कोई भी शेयर आज बाय किया और उसे आपको एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद, एक साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद जब भी बेचने का मौका, मौका मिले आप लोग उसे बेच सकते हैं, ठीक है। चाहे तो आज आपने बाय किया और आज ही आप बेच सकते हैं, ये होता है आपका डिलीवरी में। मतलब कि डिलीवरी में जैसे आपने अगर बाय कर लिया तो आज बेच सकते हैं, कल बेचें, परसों बेचें, दस दिन बाद, बीस दिन बाद, एक दो तीन चार पाँच साल बाद भी अगर आप लोग बेचना चाहें तो यहाँ से बेच सकते हैं।
एंड दोस्तों इसके पड़ोस में आपको एक और आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा इंट्राडे। तो इंट्राडे का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इंट्राडे का मतलब होता है कि जैसे आज आपने कोई भी शेयर बाय किया तो आपको उस शेयर को आज ही सेल करना पड़ेगा, चाहे आपको उसमें प्रॉफिट हो रहा हो या फिर आपको उसमें लॉस हो रहा हो। बट दोस्तों यहाँ पर इंट्राडे करने पर आपको एक, एक मतलब क्या होता है, एक अच्छी चीज़ अगर आपको देखने को मिलती है तो ये होती है कि आपको यहाँ पर मार्जिन देखने को मिल जाता है। जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि अभी आपका जो ये शेयर है कितने का है, एक सौ पाँच रुपये का। अगर आप लोग डिलीवरी में, डिलीवरी में बाय करते हैं तो आपको एक सौ पाँच रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों यही शेयर आप इंट्राडे में बाय करते हैं तो मैंने यहाँ पर इंट्राडे क्या कर लिया है, सेलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्वांटिटी डालता हूँ जैसे एक। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इसकी ये जो शेयर था वो कितने, कितने का था आपका, एक सौ पाँच रुपये का। बट दोस्तों आपको कितना देना पड़ रहा है यहाँ पर, आपको यहाँ पर देख सकते हैं नीचे की साइड में सिर्फ और सिर्फ इस एक शेयर को बाय करने के लिए बाईस रुपये देने पड़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको जो मार्जिन मिल रहा है वो फाइव एक्स तक का मार्जिन देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इंट्राडे में ये आपका जो होता है सबसे बड़ा आप कह सकते हैं अच्छी चीज़ होती है। बट दोस्तों यहाँ पर कंडीशन ये होती है कि आपको ये शेयर जो है आज ही सेल भी करना पड़ेगा। अगर यहाँ से प्राइस क्या हो गई, नीचे गिर गई और शाम के साढ़े तीन बजे तक प्राइस इसके ऊपर नहीं गए तो आपको यहाँ पर नुकसान देखने को मिलेगा, फिर भी आपको ये शेयर सेल करना ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये कुछ कंडीशन होती हैं आपके डिलीवरी और इंट्राडे में। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग यहाँ पर शेयर को बाय करने वाले हैं डिलीवरी में। तो मैंने यहाँ पर आपका डिलीवरी सेलेक्ट कर लिया है और मैं यहाँ पर क्वांटिटी कर देता हूँ एक, क्योंकि दोस्तों ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे की साइड में ऑप्शन है, आपको यहाँ पर एनएससी एंड बीएसई दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, चाहे आप एनएससी में बाय कर लें या फिर बीएसई में बाय कर लें, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। एंड जितनी भी क्वांटिटी आपको बाय करनी है आप उतनी क्वांटिटी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपनी फिल कर सकते हैं। अब दोस्तों नीचे की साइड में आपको एक ऑप्शन और देखने को मिल रहा होगा मार्केट का। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, मैंने शुरुआत में ही आपको बताया था कि आज की इस वीडियो, इस वीडियो में हम लोग लिमिट लगाकर शेयर को बाय करेंगे एंड दोस्तों मार्केट में भी शेयर को बाय करने वाले हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, तो दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि जैसे अभी जो आपका शेयर चल रहा है टाटा टेलीकॉम कितने का चल रहा है, एक सौ पाँच रुपये का, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप लोग इसे मार्केट प्राइस पर बाय करेंगे तो आपको पूरे पूरे एक सौ पाँच रुपये यहाँ पर क्या करने पड़ेंगे, पे करने पड़ेंगे, मतलब एक सौ पाँच रुपये यहाँ पर देने पड़ेंगे। बट दोस्तों आपको यहाँ पर एक एरो का निशान दिख रहा होगा मार्केट के बिल्कुल पड़ोस में, जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपका जो मार्केट था वो हटकर क्या हो गया, लिमिट हो गया।
तो दोस्तों लिमिट का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों यहाँ पर लिमिट का मतलब ये होता है कि अभी जो मार्केट आपकी चल रही है वो एक सौ पाँच रुपये के आसपास चल रही है। आप लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग जैसे मान लीजिए एक सौ तीन रुपये डाल सकते हैं। तो जैसे ही आपने यहाँ पर एक सौ तीन रुपये डाले और बाय पर क्लिक करेंगे, तुरंत आपका ऑर्डर जो है वो लग जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जितने भी टाइम आपकी जो प्राइस है एक सौ तीन रुपये आएगी, उसी उसी टाइम आपका ये जो शेयर है वो क्या हो जाएगा, बाय हो जाएगा। ठीक है, तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि लिमिट में आप शेयर को कैसे बाय कर सकते हैं। मतलब कि आप एक दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये जितने पर आप शेयर को बाय करना चाहते हैं उतने रुपए यहाँ पर डाल सकते हैं। और जितने टाइम आपकी मार्केट उस प्राइस पर आएगी आपका वो शेयर क्या हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा और आपके पास वो शेयर आ जाएगा। तो दोस्तों I hope आप लोग समझ गए होंगे कि लिमिट का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, आपके जो मार्केट प्राइस है उसी पर बाय करेंगे, क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो सकती है, क्योंकि पता नहीं कितनी कितनी टाइम पर आपका एक सौ तीन रुपये यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमने मार्केट सेलेक्ट कर ली है, हम लोग क्या करेंगे, मार्केट पर ही से बाय करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी अपनी फिल किया है आप लोग चेक कर लें एक बार कि सब हमने यहाँ पर सही फिल किया है। डिलीवरी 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 में बाय करना है तो डिलीवरी ही आपके सामने होना चाहिए, या फिर इंट्राडे में बाय करना है तो इंट्राडे आपके सामने सेलेक्ट होना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अब हमें क्या करना है, अब हमें बाय बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग बाय बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप लोग यहाँ पर क्या करेंगे, क्या करेंगे, एक बार फिर से बाय पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपका जो ऑर्डर है वो बाय ऑर्डर सक्सेसफुल हो गया है। अब दोस्तों जैसे ही आप लोग डन पर क्लिक करेंगे आपके होल्डिंग्स में ये शेयर शो होने लगेगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे पास एक पहले से शेयर है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग, बट दोस्तों यहाँ पर जो शेयर हमारे पास है आप लोग सेम उसी शेयर को बाय मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आ, हमने अपने हिसाब से एनालिसिस की है, आप लोग अपने हिसाब से एनालिसिस करना। तो दोस्तों ये जो भी शेयर आपको यहाँ पर दिख रहे हैं ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस वाले शेयर को देखें कि जैसे मैं यहाँ पर बाय एंड सेल करने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे की साइड में आपका जो शेयर है वो देखने को मिल रहा होगा टाटा टेलीकॉम, और हमने जो बाय किया है वो यहाँ पर कितने पर बाय किया है, एक सौ पाँच रुपये चौदह पैसे पर। और अभी शेयर की प्राइस कितनी चल रही है, एक सौ पाँच रुपये इक्कीस पैसे। तभी यहाँ पर आपको जो यहाँ पर दिख रहा है वो यहाँ पर ग्रीन में दिख रहा है। अब दोस्तों आप लोग जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप लोग होल्डिंग डिटेल्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके सामने सारी जो भी यहाँ पर प्रोसेस चल रही है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। आपका जो टोटल रिटर्न है वो यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो पाँच पैसे है, मतलब अभी हमने बाय किया है तो ऊपर नीचे हो रहा है। ठीक है, आप लोग इस प्रकार देख सकते हैं। और नीचे की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको जो प्रॉफिट चल रहा है वो एक पैसे का चल रहा है, जीरो पॉइंट जीरो दो पैसे का चल रहा है, कुछ इस प्रकार का चल रहा है। तो दोस्तों ये हो गया आपका कि किस प्रकार आप शेयर को बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात आती है कि शेयर को आप लोग कैसे सेल कर सकते हैं।
चाहें तो आप लिमिट लगाकर भी शेयर को सेल कर सकते हैं या फिर आप मार्केट प्राइस पर भी शेयर को सेल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं कि हमारे हमारा जो ये शेयर है इसे आप लोग कैसे सेल कर सकते हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग जैसे ही इस शेयर पर क्लिक करेंगे, अब नीचे की साइड में आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, सेल एंड बाय का। तो हमें क्या करना है, हमें ये शेयर सेल करना है क्योंकि बाय तो हम पहले ही कर चुके हैं। तो आप लोग जैसे ही सेल पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर आपसे पूछेगा डिलीवरी में, मतलब ये सारी चीज़ें आपसे यहाँ पर दोबारा पूछने वाला है। तो दोस्तों हमने क्या बाय किया था, हमने डिलीवरी में बाय किया था। तो यहाँ पर जो सेलेक्ट करना है वो डिलीवरी ही सेलेक्ट करना है। यहाँ पर क्वांटिटी कितनी बाय बेचनी है हमें, हमारे पास एक क्वांटिटी थी तो हम यहाँ पर एक क्वांटिटी फिल कर देंगे। हमें क्या करना है, मार्केट पर बेचना है या फिर लिमिट लगाकर बेचना है। तो दोस्तों ये भी आप लोग समझ लीजिए, मार्केट पर अगर आप लोग बेचोगे तो जितने जितने प्राइस अभी चल रही है आपका उतने पर ही मार्केट में सेल हो जाएगा। एंड दोस्तों अगर आप लोग लिमिट लगाना चाहते हैं कि मतलब हमारा 105 पर अभी चल रहा है और हमें ये क्या क्या करना है, दो रुपये एक्स्ट्रा पर बेचना है, मतलब 107 रुपये पर बेचना है, तो आप लोग यहाँ पर एक सौ सात रुपये इस प्रकार डालकर क्या करेंगे, सेल पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही एक सौ सात रुपये मार्केट आएगी आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब कि आपका ये सेल हो जाएगा। तो दोस्तों हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग इसे मार्केट पर ही ये सेल करने वाले हैं। तो ये सारी जो भी यहाँ पर आपसे पूछे, आपको जितनी क्वांटिटी बेचनी है आपको आप उतनी क्वांटिटी यहाँ पर बेच सकते हैं। तो मतलब कि जैसे आपने हज़ार क्वांटिटी बाय की थी तो आप चाहें तो यहाँ पर 500 भी बेच सकते हैं, चाहे तो आप पूरी की पूरी हज़ार भी बेच सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग क्या करते हैं, सेल पर क्लिक करते हैं और जैसे ही आपने सेल पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपका सेल ऑर्डर प्लेस हो गया है। और जैसे ही आप लोग डन पर क्लिक करेंगे, आप दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर आपका जो होल्डिंग में है वो अब यहाँ पर होल्डिंग में शो नहीं होगा क्योंकि हमने आज ही बाय किया है और आज ही इसे क्या कर दिया, सेल कर दिया। तो हमारे जो ऑर्डर में आएगा तो यहाँ पर आपको ऑर्डर में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने जो बारह बज के छप्पन मिनट पर एक क्वांटिटी क्या किया था, बाय किया था एक सौ पाँच रुपये चौदह पैसे के हिसाब से, और हमने जो इसे सेल किया है वो बारह बज के उनसठ मिनट पर, मतलब मतलब लगभग तीन मिनट बाद हमने इसे क्या कर दिया, सेल कर दिया एक सौ पाँच रुपये पच्चीस पैसे पर। तो दोस्तों आपको, आप लोग कुछ इस प्रकार अपने शेयर को बाई एंड सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको आज की ये वीडियो पूरी Complete Process अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों I hope, मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।